हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बायोलॉजी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की चर्चा करेंगे जो GIC, TGT, PGT exam के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो इसमें यहाँ पर पॉइंट लिखा हुआ है कि चोट लगने पर मास्ट कोशिकाएं सीरोटोनिन स्रावित करती हैं। याद रखना, चोट लगने पर मास्ट कोशिकाएं जो होती हैं वो सीरोटोनिन का स्रावण किया करती हैं। इसी प्रकार से यहाँ पर एक पॉइंट लिखा हुआ है कि जो स्नायु होते हैं वो पीत एवं श्वेत तंतु के बने होते हैं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन सारे पॉइंट वाइज है। Brown hair found at the base of Pteris leaves are, मतलब ब्राउन हेयर मिलते हैं the base of Pteris leaves are, Pteris leaves के बेस पर जो ब्राउन हेयर होते हैं वो क्या कहलाते हैं? तो उसे हम रेमेंटा कहते हैं, रेमेंटा कहते हैं। और नेक्स्ट है पिगमेंट्स प्रेजेंट इन यूलोथ्रिक्स, कौन से पिगमेंट्स होते हैं जो यूलोथ्रिक्स में प्रेजेंट होते हैं? तो chlorophyll A, chlorophyll B, carotenes और जैंथोफिल्स, ये चार पिगमेंट होते हैं जो यूलोथ्रिक्स में प्रेजेंट होते हैं। यूलोथ्रिक्स क्या है? ये क्लोरोफाइसी का मेंबर होता है, ग्रीन एल्गी है। टेरिडियम पॉसेसेस, मतलब टेरिडियम क्या रखता है? तो टेरिडियम में पॉलीसाइक्लिक डिक्टियोस्टील मिला करती है। नेक्स्ट है lower plants having green pigments similar to those of higher plants are, मतलब लोअर प्लांट्स में ग्रीन ग्रीन पिगमेंट्स पाए जाते हैं similar to those of higher plants are, जो कि हायर प्लांट्स के सिमिलर हुआ करते हैं। तो कौन से हैं वो लोअर प्लांट्स जिनमें ग्रीन पिगमेंट्स मिलते हैं जो कि हायर प्लांट्स के जैसे होते हैं? तो वो लोअर प्लांट्स क्लोरोफाइसी होते हैं। ठीक, क्लोरोफाइसी के बारे पर आप चीज और याद रखना कि क्लोरोफाइसी में क्लोरोफिल बी मिलता है। ठीक, क्लोरोफाइसी में क्लोरोफिल बी मिला करता है, ये स्पेशल इसका पिगमेंट है। क्लेमाइडोमोनास is found, Chlamydomonas कहां पर मिलता है? पॉन्ड्स, लेक्स, ओशियंस। तो क्लेमाइडोमोनास पॉन्ड्स में मिलता है, लेक्स में मिलता है और ओशियंस में मिलता है। A spermatophyte with ciliated stage is, कौन सा स्पर्मेटोफाइट है जिसमें सिलिएटेड स्टेज मिलती है?
तो जिम्नोस्पर्म जो है इसमें सिलिएटेड स्टेज मिलती है। जिम्नोस्पर्म में जो साइकस मिला करता है, साइकस के मेल गैमेट सिलिएटेड होते हैं। प्लांट सेल्स पॉसेस वाल, मतलब प्लांट सेल में वाल मिलती है, but the same is absent in, लेकिन यही वाल किसमें एब्सेंट होती है? तो मेल एंड फीमेल गैमेट्स में वाल नहीं पाई जाती है। ग्रेसिलारिया यील्ड्स अगर, ग्रेसिलारिया उत्पन्न करता है अगर नामक पदार्थ, कैराजीनिन नामक पदार्थ। तो ये जो अगर और कैराजीनिन नामक पदार्थ हैं ग्रेसिलारिया से उत्पन्न होते हैं, ये रिलेटेड हैं काहे से, मतलब ये क्या है? तो ये फाइकोकोलाइड्स होते हैं। नेक्स्ट है टीथ आर एब्सेंट इन, दांत किसमें एब्सेंट होते हैं? तो ब्यूफो में और पाइपा में, इनमें दांत एब्सेंट होते हैं। नेक्स्ट है epiglottis is absent in, epiglottis किसमें एब्सेंट होते हैं? तो एपिग्लाटिस एब्सेंट होता है फ्रॉग पर। Four pairs of salivary glands found in, चार जोड़ी सलाइवरी ग्लैंड किसमें मिलते हैं? तो रैबिट में मिलते हैं। तीन जोड़ी किसमें मिलते हैं? तो तीन जोड़ी मिलते हैं मनुष्य पर। Duct of parotid gland, parotid gland की डक्ट क्या कहलाती है? तो उसे हम स्टेंसन्स डक्ट कहते हैं। डक्ट ऑफ सबमैक्सिलरी ग्लैंड ये क्या कहलाती है? तो इसको वार्टन्स डक्ट कहते हैं। और डक्ट ऑफ सबलिंगुअल ग्लैंड, मतलब सबलिंगुअल ग्लैंड की डक्ट क्या कहलाती है? तो बर्थोलिन डक्ट या फिर रिविनस डक्ट कहते हैं। नेक्स्ट है fundic part of stomach, fundic part of stomach is absent in, stomach का जो फंडिक पार्ट होता है वो किसमें एब्सेंट होता है? तो फ्रॉग में एब्सेंट होता है। बूनोडोंट, ये यहाँ पर दांतों के प्रकार दिए हुए हैं और ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं। इनका एग्जाम्पल क्या है, अर्थात ये किसमें मिलते हैं? तो ब्यूनोडोंट जो होता है वो मैन, मंकी एंड पिग में मिलता है। सीकोडोंट किसमें मिलता है? तो सीकोडोंट जो होते हैं कार्निवोर्स में मिलते हैं, मतलब मांसाहारी में मिलते हैं। सेलेनोडोंट, ये दांत किसमें मिलते हैं? तो ये काऊ में, सीप में और गोट में मिलते हैं। लोफोडोंट वेरी इंपॉर्टेंट है, लोफोडोंट एलिफेंट पर मिलते हैं, ठीक, इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट है gall bladder is absent in, gall bladder किसमें एब्सेंट होता है? तो बर्ड्स में, रैट्स में, व्हेल में और हॉर्स में, इनमें गाल ब्लैडर एब्सेंट होता है, मतलब पित्ताशय इनमें नहीं पाया जाता है। मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन इन, मतलब ज्यादातर अवशोषण किसमें होता है? तो इलियम में होता है।
तो ये इलियम छोटी आंत का पार्ट होता है। सबसे पहला पार्ट डुओडिनम होता है, बीच का पार्ट इलियम होता, इलियम होता है, जेजुनम होता है। तो तीन पार्ट इसमें होते हैं छोटी आंत पर, स्मॉल इंटेस्टाइन पर, डुओडिनम, जेजुनम और इलियम। तो इलियम वाले पार्ट पर, इलियम वाले पार्ट पर एब्जॉर्प्शन सबसे ज्यादा होता है, ये अंतिम पार्ट होता है। सबसे पहला डुओडिनम, फिर जेजुनम और फिर ileum. Teeth are derived from, teeth की उत्पत्ति कहाँ से होती है? तो एक्टोडर्म से और मीसोडर्म से, दोनों जगह से होती है। टंग प्रोसेसेस, टंग में क्या होता है? तो नुहन्स ग्लैंड मिलती है, ये भी इंपॉर्टेंट है। नुहन्स ग्लैंड्स किस में मिलती है? तो ये जीभ में मिलती हैं। Salivary glands absent, salivary gland किस में अब्सेंट होती है? फ्राग में, काउ में और व्हेल में सलाइवरी ग्लैंड्स अब्सेंट होती हैं। Five pairs of salivary glands, पांच जोड़ी सलाइवरी ग्लैंड्स किस में मिलती है? तो ये कैट में होती हैं। इनेमल की ओरिजिन कैसी होती है? तो इनेमल की जो ओरिजिन है वो एक्टोडर्मल होती है। वहीं डेंटाइन की जो ओरिजिन होती है वो मीसोडर्मल होती है। तभी तो पूरे टीथ की ओरिजिन एक्टो और मीसोडर्म से मानी गई है। The lining of small intestine bears a series, मतलब स्मॉल इंटेस्टाइन की जो अस्तर होता है वो एक सीरीज रखती है ऑफ ट्रांसवर्स फोल्ड्स कॉल्ड, मतलब कुछ अनुप्रस्थ फोल्ड की सीरीज रखती है स्मॉल इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन का जो अस्तर होता है उसमें कुछ ट्रांसवर्स फोल्ड होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? ये इंपॉर्टेंट है, प्लीकी सर्कुलरिस कहते हैं अथवा वाल्व्स ऑफ कैरक्रिंग कहते हैं। एग ऑफ फ्रॉग, फ्रॉग का एग कैसा होता है? तो टीलोलेसिथल होता है। The term acid rain was coined by, acid rain शब्द को किसने दिया है? तो रॉबर्ट अगस्ट ने दिया है 1872 में। नॉक नी डिसीज, ये नॉक नी डिसीज अथवा स्केलेटल फ्लोरोसिस ये किसके कारण होती है? तो ये फ्लोराइड के कारण होती है। Sounds above what, sounds above what level are considered hazardous noise pollution, मतलब किस लेवल की जो साउंड होती है वो खतरनाक होती है और नॉइज पोल्यूशन की श्रेणी में आती है वो। तो एबव 80 डेसिबल, 80 डेसिबल से ज़्यादा की जो ध्वनि होती है वो खतरनाक होती है और वो नॉइज पोल्यूशन मानी जाती है। Major aerosol pollutant in jet plane emission is, मतलब major aerosol pollutant in jet plane, jet plane के द्वारा जो मेजर एरोसॉल पोल्यूटेंट होता है एमिशन इज, मतलब ये major aerosol pollutant in jet plane emission is, jet plane के द्वारा जो ज़्यादा मात्रा में निकलने वाला एरोसॉल पोल्यूटेंट है वह है फ्लोरोकार्बन। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो आने वाली कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए हेल्पफुल हो सकते हैं।